हाई एविए वलकम बैक तो माई चैनल री स्टैल टीज आज का वीडियो में अन लोग के लिए लाई हूं जिनका अक्ने प्रॉंग स्कीन है आज आज आम बस दो प्रोडक्स है घर में ही हमारा टी आईवाय पेस्टेंजर बनाएंगे जिनका सेंसिटीव हैं एक्ने के साथ साथ बहुत अपके स्किन को सूथ एंड काम भी करेंगा जिनका ड्राय स्किन है वह अगर बार वर फोम बेस्ट या फिर जेल बेस्ट हमारा मार्केड वाला पेस क्लींजर यानिकी फेस वर्ष यूस करते हैं तो उनका स्किन और सब्सक्राइब होने के चांसे होते हैं तो उन लोग के लिए यह आज का DIY फेस क्लींजर बहुत ही बढ़िया काम करेंगा बस दो प्रोड़क्स से हम इस आज बनाएंगे यह कितना एफेक्टिव है और क्या क्या गूर्ण है सब मैं इस वीडियो में आगे बताऊंगी तो प्लीज कीप ऑन वाशिंग अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सरूर कर लीजिए चलते आज की वीडियो की तरफ लेस्ट सबसे पहले हम लेंगे अलवेडा जेल नेचास का लिया है आप कोई भी ले सकते हों वान टीस्पून हम इसको लेंगे एंड कुछ भी बिना डाले इसको थ वाइट कलर के फॉर्म में यह आ जाए देखिए वाइट कलर के फॉर्म में आ रहा है एंड जब यह ऐसे फॉर्म में आ जाएगा तो इसका मतलब यह है कि आपका फेस क्लींजर रेडी हो चुका है इसका एपलाई करने के लिए थोड़ा सा फेस को गीला कर लीजिए एंड इसको आल ओवर फेस में मसाज कीजिए एलोवेरा में जेंटल क्लींजिंग की प्रॉपर्टी होती है साथ में एंटिबेक्ट्र प्रॉपर्टी भी होती है जो कि पिंपल को ट्रीट करता है वीटामिन ए ओयल हमारा जो स्किन का डर्ट है उसको निकालने में हिल्प करता है साथ में ओयल को भी बैलेंस करता है अब जानते होंगे कि हम ऑई यूज करते हैं कॉरियन में भी बहुत ज्यादा ऑई का यूज होता है क्लीन करने में वीटमिन इपोहुत ज्यादा स्कीन को स्मूध और सूध भी करता है तो थोड़ा सा मसाज करने के बाद थोड़े देर बस दो तीन मिनिट इसको फेस में रखिए और दिन इसको वश कर लीजिए पानी से दिन में एक लिश दो वार इसको यूज करने कि ट्राइ स्क्षिन में आके अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है हिल्फुल लगा है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना और साथ साथ बिल बेटन को किछ जरूर करना आप मुझे इस्टरग्राम में भी फॉलो कर सकते हो इसका लिंक ड्रिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरू बले बाये